36 गड़ में हुए विधान सभा चुनाव 2023 में भारती जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत मिली BJP ने 90 में से 54 सीटों पे जीत दर्च कर सत्ता में एक बार फिर से वापसी कर ली वहीं चुनाव से पहले सत्ता में काबेस कॉंग्रेस पार्टी को सिर्फ और सिर्फ 35 सीटे मिली चुनावी दौर में 36 गड़ में केंद्री नेताओं का आना जाना लगातार बना रहा नई-nई योजनाओं की घोशनाई की गई और इन सब का असर चुनावी नतीजों में देखने के लिए मिला चुनावी नतीजों पे जितना असर केंद्री नेताओं के 36 गड़ में आने का पड़ा है उतना ही असर यहां के लोकल कारेकरताओं की मेहनत का भी है और इसको देखते हुए 36 गड़ में बीजेपी ने उन सभी कारेकरताओं को सम्मानित करने का फैसला किया है भाजपा के प्रदेश अद्यक्ष किरंड सिंदेव ने कहा चतिस गड़ विधान सब चुनाव में शांदार जीत मिली है और इस शांदार जीत को दिलाने वाले कारेकरताओं का अभिनांदन समारों भी संभागों में होगा इस अभिनांदन समारों में मुख्यमंत्र विश्णोदेव स्नाई भी मौजूद रहेंगे पहले बस्तर फिर दुर्क और उसके बाद पांचो संभागों में ये कारेकरम आयो जित किया जाएगा फिलाला भी इस वीडियो में इतना ही है ये वीडियो आपको पसंद आयो तो इसको लाइक करें शेयर करें और 36 गड़ से जुड़ी हर खबर जानने के लिए खबर विबाग को सब्सक्राइब करना न भूले